जय माता रानी दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल Radha Krishna Official में। उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी ज़रूर लिखिए। तो चलिए दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि साल 2024 में होली कब है, होलिका दहन कब है, पूर्णिमा का व्रत हम किस दिन रखें, 24 को रखें या 25 को रखें, और पूर्णिमा के दिन हम बाल कैसे धोएं, और होली के दिन हमें कौन-कौन से कार्य है जो ज़रूर करनी चाहिए और कौन-कौन से कार्य है जो हमें बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। तो इसी के ऊपर आज का मेरा ये वीडियो है, तो आप लोग वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा, आप लोगों को होली से संबंधित संपूर्ण जानकारी मिलेगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करती हूँ। तो सबसे पहले बता दूं कि होलिका दहन जो है वो 24 मार्च को है। दिन है रविवार, तो हमारे यहाँ तो उसी दिन होलिका दहन मनाया जाएगा, लेकिन रविवार का दिन है, खड़वार का दिन है, तो इसीलिए रात में 12 बजे के बाद ही रविवार के दिन हमारे यहाँ होलिका दहन किया जाएगा। लेकिन आपके यहाँ कब किया जाता है आप लोग अपने यहाँ का नियम देख लीजिएगा, क्योंकि बहुत से जगहों पर 25 तारीख को होली है और बहुत से जगहों पे 26 तारीख को होली है, लेकिन हमारे यहाँ 25 तारीख को ही होली है, क्योंकि जितना भी गवर्नमेंटली छुट्टी है वो सब 25 तारीख को ही है। तो देख लीजिएगा आपके यहाँ कब मनाया जाता है, तब आप लोग मना लीजिएगा। और जो भी लोग पूर्णिमा का व्रत रखते हैं वो लोग 24 मार्च को ही रखेंगे, क्योंकि पूर्णिमा तिथि जो है वो 24 मार्च को सुबह में नौ बजकर चौवन मिनट पर शुरू हो जा रहा है और 25 मार्च को दोपहर में बारह बज के उनतीस मिनट पर समाप्त हो जा रहा है। तो इसीलिए जिसको भी व्रत रखना है वो 24 मार्च को रखेंगे और 25 मार्च को स्नान दान की पूर्णिमा है, तो 25 मार्च को आप लोग स्नान दान कर लीजिएगा। क्योंकि देखिए जो भी लोग अगर 25 मार्च को व्रत रखते हैं तो उस दिन उनको पूर्णिमा तिथि जो है वो रात्रि में नहीं दिखाई देगा, क्योंकि ये तो 25 तारीख को दोपहर में ही ख़त्म हो जा रहा है। तो इसीलिए 24 मार्च को आप लोग व्रत रखें और 25 मार्च को आप लोग स्नान दान कर लीजिएगा। तो ये सब क्लियर हो गया। अब बहुत से लोगों के मन में क्वेश्चन होता होगा कि पूर्णिमा के दिन और अमावस्या के दिन तो बाल धोया नहीं जाता है, तो हम लोग कैसे धोएंगे। तो देखिए जो भी लोग व्रत रखते हैं या जो लोग नहीं रखते हैं तो वो लोग अब पूर्णिमा के दिन बाल धो सकते हैं, क्योंकि देखिए व्रत त्यौहार में इतना नहीं मतलब धरा जाता है, क्योंकि जितने हम लोग रंग अबीर ये सब खेलते हैं तो बाल में तो पड़ा रहता है, तो पबनी के दिन ये सब नहीं धरा जाता है। आप लोग अनदीने में मत धोइएगा। लेकिन अब होली के दिन कौन बाल नहीं धोएगा, हर कोई को बाल धोना पड़ता है, क्योंकि उसमें रंग अबीर सब लगा रहता है तो बाल तो धोना पड़ता है ना।
इसलिए आप लोग बाल धो सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए जान लेते हैं कि होली के दिन हमें कौन-कौन से कार्य जरूर करनी है। तो देखिए, होली के दिन तो सबसे पहले आप लोग सुबह में जल्दी उठ जाइएगा और उठ करके आप अपने घर की अच्छे से साफ सफाई कर लीजिएगा। वैसे तो बाद में तो गंदा तो हो ही जाता है, लेकिन कोई बात नहीं, हमें घर का साफ सफाई भी ज़रूर करना चाहिए। और साफ सफाई करके आप लोग स्नान कर लीजिएगा और स्नान करके फिर आप लोग अपने भगवान का जो मंदिर में रखे हैं उनका पहले पूजा कर लीजिएगा और स्नान करके ही उस दिन किचन में जाइएगा। बाद में आप लोग रंग गुलाल खेलिएगा तो अप, अपना स्नान करते रहिएगा, लेकिन सुबह में सबसे पहले हमें भगवान की पूजा करना है। और भगवान के पूजा के लिए आप लोग पुआ ज़रूर बना लीजिएगा और पुआ बना करके और दही बड़ा, क्योंकि ये दोनों चीज़ होली के दिन बनाना बहुत ही शुभ होता है। तो आप लोग चाहे तो दही वाला दही बड़ा से भगवान का भोग लगा सकते हैं, या आप लोग सिर्फ पुआ बना करके भी भगवान का भोग लगा सकते हैं। और जो गरी छुहारा ड्राई फ्रूट आता है वो भी भगवान को भोग आप लोग ज़रूर लगाइएगा। जब भगवान को भोग लगाइएगा तो उसमें तुलसी पत्र ज़रूर डाल दीजिएगा, अगर लड्डू गोपाल जी रखे हैं तो। और उसके बाद ही आप लोग मुख में कुछ डालिएगा या उसके बाद ही आप लोग रंग गुलाल खेलिएगा, उसके बाद अपना नहाते रहिएगा। तो इसके बाद अगर आपको होली के दिन कोई भी अगर आपको गुलाल लगाता है तो आप लोग ज़रूर लगावा लीजिएगा। सुहागिन महिला इस बात का ध्यान रखेगी कि कभी कोई गुलाल लगाता है, ये नहीं कि बाहर वाले के बारे में मैं बात कर रही हूँ कि बाहर वाला गलत तरीके से लगा रहा है और हम नहीं लगवा रहे हैं, मना कर दे रहे हैं, तो ये ऐसे हमें नहीं करना है। बाहर वाला से नहीं लगवाना है, लेकिन आप अपने घर में हर किसी से गुलाल ज़रूर खेलिएगा और भगवान को भी उस दिन गुलाल ज़रूर लगाइएगा, क्योंकि भगवान की कृपा से ही हमारे जीवन में ये रंग भरा है। ये बड़े ही सौभाग्य की बात होती है कि हम लोग रंग खेलते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो नहीं खेल पाते हैं, तो इसलिए भगवान का धन्यवाद करना चाहिए कि हे भगवान, आपकी कृपा से हम रंग खेल रहे हैं। इसलिए उस दिन किसी को भी आप अपने फैमिली में रंग खेलने से मना मत कीजिएगा। और आपके घर में जो भी बड़े बुजुर्ग हैं उनके पैर पे रख करके आप लोग आशीर्वाद ज़रूर ले लीजिएगा। उसके बाद अगर आपके पति आपके पास में रहते हैं तो पति का भी पैर छू करके आशीर्वाद ले लीजिएगा, पति को भी गुलाल लगा दीजिएगा और पति से भी होली खेल लीजिएगा। अगर जिसके पति मतलब पास में नहीं रहते हैं, कहीं दूर मतलब ऑफिस काम करते हैं, कहीं गए हैं, तो वो लोग अपना फ़ोन पे ही अपना आशीर्वाद ले लेंगे। लेकिन जिनके पति पास में हैं तो वो अपने पति से होली ज़रूर खेलेगी। तो इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा। और सुहागिन महिला कभी भी किसी को भी गुलाल लगाने से मना नहीं करेगी अपने फैमिली में, बाहर वाले की मैं बात नहीं कर रही हूँ। और होली के दिन आप लोग पुआ और दही बड़ा ज़रूर बनाइएगा, क्योंकि ये बड़ा ही शुभ माना जाता है। तो इसलिए आप लोग ये दो चीज़ होली के दिन ज़रूर बनाइएगा, गलती मत कीजिएगा। और सुहागिन महिला होली के दिन ये नहीं कि सुबह में ही हमें मेकअप करना है, जब लोग आते हैं ना अबीर खेलने के लिए ऊपरी टाइम में, उस टाइम में भी आप लोग महावर लगा लीजिएगा, अच्छे से रेडी हो जाइएगा। तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि आप लोग होली के दिन महावर ज़रूर लगाइएगा, क्योंकि महावर जो होता है ना वो हमारे शादी के बाद ही ये सोलह श्रृंगार में से ही आता है। हर सुहागिन महिला को कम से कम सप्ताह में एक बार महावर तो ज़रूर ही लगाना चाहिए। अगर संभव हो जो लगाना चाहते हैं वो तो रोज़ भी लगा सकते हैं, लेकिन ऐसे लगाएं ना लगाएं, लेकिन व्रत के दिन हमें ज़रूर लगाना चाहिए महावर। अब चलिए जान लेते हैं कि होली के दिन हमें कौन-कौन से कार्य नहीं करनी चाहिए। तो सबसे पहले सोना चांदी आप लोग बहुत कम पहनिएगा, क्योंकि देखिए सोना चांदी अगर पहने रहते हैं ना तो किसी से रंग गुलाल खेलते हैं या किसी के यहाँ खेलने जाते हैं, खाने जाते हैं और गिर जाता है तो फिर ये अलग ही टेंशन रहता है। तो इसलिए आप लोग सोना चांदी बहुत संभाल करके पहनिएगा। जो नई नवेली दुल्हन है उसको तो घर में ही रहना है, वो तो अपना पहन सकती है, लेकिन जिसको बाहर में जाना है गुलाल खेलने के लिए तो वो थोड़ा सा सोना चांदी कम पहनेगी। ये नहीं कि दूसरे के दिखाने के लिए हम पहन लिए और जा कर के बाहर में गिरा के आ गए और सारे दिन रोते रहे। तो होली का जो दिन होता है वो खुशी का दिन होता है, तो इसलिए हमें उस दिन जेवर कम पहनना चाहिए। और दूसरी बात बता देती हूँ कि चाहे वो स्त्री हो या लड़कियाँ हो, देर रात तक उसे अकेला नहीं रहना चाहिए बाहर में होली के दिन, क्योंकि होली के दिन सारे लोग, आधा से अधिकतर लोग नशा करते हैं और नशा में कौन किसके साथ क्या कर रहा है उसको खुद पता नहीं रहता है जो ये सब नशा करता है। तो इसलिए अगर वो बाहर भी जाती है, अपने हित दोस्त के घर भी जाती है रात में, तो भाई के साथ जाए या अपने पापा के साथ में जाए, अकेले कभी ना जाए। अगर जाती भी है तो मतलब शाम होने से पहले अपने घर चल आए, देर रात तक बाहर में ना रहे, क्योंकि ये सेफ नहीं रहता है। तो ये हो गया। अब अगली बात बता देती हूँ कि अगर आपको रंग से डर लगता है कि मेरा चेहरा ख़राब हो जाएगा, रंग नहीं छूटेगा, तो आप लोग क्या कीजिएगा कि चाहे वो सरसों का तेल हो या नारियल का तेल हो, आप अपने चेहरे, हाथ, पैर ये सब पर अच्छे से लगा लीजिएगा, तो मतलब कलर जो है ना वो नहीं चिपकता है। तो इसलिए उस दिन तेल ज़रूर लगा लीजिएगा जिसको कलर से डर लगता है। वैसे तो हम लोग तो खूब खेलते हैं होली, कलर से कौन डरता है, होली का रंग तो हम लोग आठ दिन तक रखते हैं। बाकी जिसको डर लगता है उसके लिए मैं बता रही हूँ, वो अपना तेल लगा लेगा तो उस पर कलर नहीं चिपकेगा। अगली बात बता देती हूँ कि प्रेग्नेंट औरत होली के दिन थोड़ा सा ध्यान रखेगी, क्योंकि मतलब उनको थोड़ा सा संभाल के चलना होता है। वो होली भी खेलेगी तो संभाल के। और होलिका दहन के दिन प्रेग्नेंट औरत होलिका दहन जो होता है वो नहीं देखेगी, क्योंकि ये शुभ नहीं होता है।
तो उसे नहीं देखना है। और होली के दिन भी वो अपना संभाल के ही काम करेगी, थोड़ा अपना ख्याल रख लेगी तभी करेगी, क्योंकि उसके अंदर एक जीव और पल रहा है तो उसका भी हमें केयर करना है। अपना आपा खो करके हमें होली नहीं खेलना है, बच बचा के होली खेलना है। तो इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों कि आप लोगों को होली से संबंधित संपूर्ण जानकारी मिल गई होगी। तो कैसा लगा ये वीडियो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे वीडियो का नए नोटिफिकेशन आप सभी के पास में सबसे पहले पहुंचे। और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक से मुझे बहुत ही मोटिवेट मिलता है, इसलिए वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, ताकि हर कोई होलिका दहन, पूर्णिमा, होली से संबंधित संपूर्ण जानकारियाँ प्राप्त कर सके। तो चलिए दोस्तों, मिलती हूँ अगले वीडियो में किसी नए वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार।